हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। पढ़ाई लिखाई आप लोगों की बहुत अच्छे से चल रही होगी। ERAWORLD में आपका स्वागत है। और पढ़ाई लिखाई आप लोगों की कैसे चल रही है? कोई कमेंट वमेंट नहीं आ रहा है और ना ही मतलब लाइक शेयर भी शायद बहुत ही कम ही लोग कर रहे हो। तो मेहनत किया जा रहा है, थोड़ा सा आप लोग जो है सहयोग बनाए रखें। और आज से बता दें आप लोगों को सात बजे से जो है हमारी फ्री क्विज जो है स्टार्ट है, सात बजे से और आठ बजे से। पेड क्विज जो है हमारा आठ बजे होगा और फ्री क्विज हमारा सात बजे होगा, ठीक है। तो जो भी जुड़ना चाहते हैं हमारे दिए गए नंबरों से संपर्क करके आकर के जुड़िए और बहुत ही अच्छे कुछ कराए जा रहे हैं, बहुत मेहनत किया जा रहा है आप लोगों के लिए। तो आइए जो है एक बार आ करके देखिए मतलब किस तरीके का किस लेवल का क्विज हो रहा है, क्योंकि जब तक आएंगे नहीं समझ में नहीं आएगा ऐसे ही। और बहुत ही जगह जो जैसे भी जो कोर्स चल रहे हैं आप मिलान करके देखिएगा जो है लेवल ऑफ क्वेश्चन का जो है, जब क्वेश्चन कराया जाएगा प्रैक्टिस करवाएंगे। अभी तो थ्योरी क्लास चला रहे हैं, तो आज डे टू है, तो पहले दिन वाली क्लास जिन्होंने नहीं देखा है वो जा करके देखें। आज ग्रामीण विकास का डे टू है, तो ग्रामीण विकास डे टू ग्रामीण समुदाय के बारे में आज हम पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो ग्रामीण समुदाय यानी कि ग्राम या गांव, ठीक, ग्राम या गांव। ग्राम या गांव किसे कहेंगे, किसी को पता है? कमेंट करके बताइएगा। परिभाषा इसकी कहाँ पे दी गई है? जो हमारा आर्टिकल चालीस है, आर्टिकल्स फोर्टी, यहीं पे क्या किया गया है, इसकी परिभाषा दी गई है। एक समूह निवास करता है जिसमें कई सारी जातियां होती हैं, वो चाहे ब्राह्मण हो, जो है क्षत्रिय हों, यादव और कई सारे लोग जैसे कि एस सी एस टी भी जातियाँ निवास करते हैं, मतलब कई सारे लोग, लेकिन आपस में मिल मिल करके जो है रहते हैं। और यहीं पर जो है क्या होता है कि ग्राम प्रधान का चुनाव भी होता है। ये आप लोगों ने सुना होगा कि हाँ ग्राम प्रधान का क्या होता है, चुनाव होता है। एक समूह या एक वर्ग जहाँ पे निवास करता है उसे क्या कहेंगे, ग्राम या गांव कहेंगे, ठीक है। तो एक आप लोगों ने देखा होगा, समझा देते हैं कि ग्रामवासी, ग्रामवासी, ग्रामवासी कौन कहलाएंगे, उसमें सारे लोग आएंगे, वो चाहे बच्चे हों, महिलाएं हों, बुजुर्ग हों, युवा हों, वो चाहे जैसे हों, वो सब क्या कहलाएंगे, एक ग्रामवासी कहलाएंगे। ग्राम, एक ग्राम में लगभग कितने लोग होंगे जो है होंगे, एक गांव में लगभग कितने लोग होते होंगे, छः सौ, सात सौ, बहुत ज़्यादा दो हज़ार लोग, ठीक है, तीन हज़ार लोग, मतलब कई सारे जो है छोटे छोटे गांव भी मिला करके एक गांव कहलाता है। तो वो क्या कहलाते हैं कि समस्त लोग क्या कहलाते हैं, हमारे ग्रामवासी कहलाते हैं। लेकिन अब इसी में कहा जाए कि नहीं भैया सभा क्या है, सभा क्या है, सभा क्या है। अब धीरे धीरे समझिएगा कि प्रधान का चुनाव कैसे होता है, वहीं पे आ रहा हूँ लेके, तो ध्यान समझिएगा कि ग्रामवासी कौन हो गए, जहाँ पे सभी लोग निवास करते हैं वो क्या कहलाते हैं, ग्रामवासी कहलाते हैं, ठीक है। अब उसमें बच्चे, बुजुर्ग, युवा, महिलाएं सारे लोग होते हैं। लेकिन उसी में, उसी में जब सभा की बात आ जाती है तब कौन होता है, तब जो अट्ठारह प्लस होते हैं उन्हीं को शामिल किया जाता है। यानी कि अट्ठारह वर्ष से नीचे उम्र वालों को क्या किया जाता है, शामिल नहीं किया जाता। क्यों? क्योंकि ये मतदान नहीं कर सकते हैं। अगर मतदान नहीं, अपने मतदान का प्रयोग नहीं कर सकते हैं तो सभा में कैसे शामिल, उनको किशोरावस्था यानी कि बालक अवस्था में माना जाता है, तो उनको क्या किया जाता है, सभा में शामिल नहीं किया जाता है। तो ग्राम पंचायत का जो समिति है वो कहाँ पे, मतलब हमारे संविधान में कहाँ इसका उल्लेख है, हमारे संविधान में इसको भाग नौ में बताया गया है। कहाँ पे बताया गया है? भाग नौ में। और इसके बारे में कहा गया है, मतलब भाग नौ में जब आगे पढ़ेंगे हम इसके बारे में बताएंगे, सारे अनुच्छेद भी बताए जाएंगे, तो इसके बारे में जो परिभाषित किया गया है वो हमारा आर्टिकल 243 बी है। ठीक है, इसी में इसके बारे में क्या किया गया है पूरा बताया गया है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। ऐसा समूह या वर्ग जिसमें निवास करता है। ठीक है, तो अब देखते हैं, आते हैं ग्राम सभा। देखो समस्त ग्रामवासी जो है सभी आयु वर्ग के, वो चाहे बच्चे बुजुर्ग कुछ भी हों, सभा वयस्क या 18 प्लस लोग, ग्राम पंचायत समिति। ठीक है, इसके बारे में पूरा बता दिया गया। तो जैसे कि अभी चुनाव हुआ, अगर ये उत्तर प्रदेश के रहने वाले होंगे तो आपने देखा होगा कि अभी चुनाव हुआ, किसका हुआ? ग्राम प्रधान का चुनाव हुआ। तो ग्राम प्रधान का चुनाव के साथ साथ जो है बीडीसी मेंबर का भी चुनाव होता है, ब्लॉक प्रमुख ब्लॉक लेवल पर भी जिला पंचायत सदस्य का भी चुनाव होता है, सबका चुनाव होता है। तो अभी हम ग्राम प्रधान के बारे में बात करेंगे। एक हमारे गाँव का क्या होता है, ग्राम प्रधान होता है, ग्राम प्रधान होता है, और प्लस क्या होते हैं, वार्ड मेंबर होते हैं। कौन होता है? वार्ड मेंबर होते हैं। तो गांव का प्रधान एक चुना जाएगा, लेकिन वार्ड मेंबर कितने होते हैं? वार्ड मेंबर होते हैं कम से कम, ध्यान रखना मिनिमम, देखो मिनिमम लिख रहा हूँ, मिनिमम कितने होंगे? नौ, लेकिन मैक्सिमम कितने होंगे? पंद्रह। एक ग्राम सभा में एक ग्राम प्रधान होता है, वार्ड मेंबर कितने होते हैं? मिनिमम नौ हो सकते हैं और मैक्सिमम पंद्रह हो सकते हैं। नोट्स बनाना हो नोट बना लेना, या फिर जो भी हमारे पेड ग्रुप से जुड़े हैं उनको ये पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी। बाकी हैंड रिटन नोट्स जो है ग्रुप में डाल दिया गया है, जो हैंड रिटन नोट्स हैं वो ग्रुप में डाल दिए गए हैं, और भी और भी सब्जेक्ट के आपको नोट्स मिलते रहेंगे। बाकी ये पीडीएफ भी जो यूट्यूब पर चल रही है ये भी पेड ग्रुप में डाल दी जाएगी, आप लोग चिंता मत कीजिएगा। जो पेड ग्रुप से जुड़े हैं वो लोग चिंता नहीं करेंगे, उनको पूरा सब कुछ मिल जाएगा। बाकी जो नहीं जुड़े हैं वो भैया संपर्क करके जो आप लोग जुड़िए, जो है मैं कहने में अच्छा नहीं लग रहा, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब भी करिए जो है ज़्यादा से ज़्यादा। बार बार कहना मतलब बीच में पढ़ाते वक्त अच्छा नहीं लगता, चलिए लेकिन ठीक है। तो 21 वर्ष की आयु, जैसे अब ग्राम प्रधान, ग्राम प्रधान जो बनता है, जैसे मतदान देने की उम्र तो 18 साल है, लेकिन ग्राम प्रधान नहीं बन सकते हो। ग्राम प्रधान बनने के लिए आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए? 21 वर्ष होना चाहिए, 21 वर्ष, ठीक है। अच्छा, अब इसी में बताइए कि अगर लोकसभा का जो है मेंबर बनना है आपको, तब कितनी उम्र होनी चाहिए? राज्यसभा के मेंबर में कितनी उम्र होनी चाहिए? तो लोकसभा का मेंबर 25 ईयर, राज्यसभा का 30 साल। और अगर हमें राष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव लड़ना है, यानी जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए 35 साल, ठीक है, ये याद रखना। तो ग्राम प्रधान बनने के लिए हमें कितनी एज पूरी करनी होगी? 21 साल। और कार्यकाल आप जानते ही हैं कितने वर्ष का होता है? 5 वर्ष का होता है। कितने कितने वर्ष का होता है? 5 वर्ष का हमारा कार्यकाल होता है ग्राम प्रधान का। तो चीज़ें समझ में आई? चीज़ें मैं एक बार रिवाइज करवा दूँ, रिवाइज करवा दूँ कि जैसे कि देखिए आर्टिकल 40 में ये कहा गया है कि ग्राम पंचायत का गठन किया जाए। हमारे भाग चार बता रहा हूँ, भाग चार भाग चार हमारा कौन सा है? छत्तीस से लेकर इक्यावन तक, ठीक है, जिसमें कौन है? नीति निदेशक सिद्धांत, डीपीएसपी, ठीक है, नीति निदेशक सिद्धांत। इसी के अनुच्छेद चालीस यानी कि आर्टिकल चालीस में ये कहा गया है कि ग्राम पंचायत का गठन किया जाए। लेकिन जब इसके बारे में बात की जाती है तो ये कहाँ पे चला जाता है, इसके बारे में डिटेल में कहाँ पे बताया गया है? भाग नौ में। और भाग नौ में जो हमारा दो सौ तैंतालीस से शुरू होता है और कहाँ तक जाता है, आई जे के एल एम एन ओ, बहुत दूर तक जाता है, ओ तक जाता है समथिंग। तो बी में इसकी क्या किया गया है, परिभाषा दिया गया है। हमारे गांव का एक प्रधान होता है और वार्ड मेंबर चुने जाते हैं। एक प्रधान होगा और वार्ड मेंबर, वार्ड मेंबर में नौ मिनिमम हो सकते हैं और पंद्रह मैक्सिमम हो सकते हैं। ग्राम प्रधान बनने के लिए हमारी उम्र कितनी होनी चाहिए? लगभग इक्कीस साल होनी चाहिए। कार्यकाल हमारा कितना होता है? पाँच साल का होता है। और इस चुनाव, जब ये चुनाव होता है तो इसका चुनाव करवाता कौन है? राज्य का निर्वाचन आयोग। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि वर्तमान में मतलब भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। ठीक है, ये आप लोगों के लिए टास्क है कि भारत में वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। कमेंट करके जो भी लोग वीडियो देख रहे होंगे वो कमेंट करके जरूर बताएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। जैसे तहसील के बारे में आप बताएं, तहसील हर हर कोई जहाँ जो भी जो है गांव से होगा उसको पता होगा कि हमारे यहाँ एक तहसील भी होती है। ठीक है, तो तहसील का काम क्या होता है? राजस्व संग्रह करने की एक प्रशासनिक इकाई होती है। तो उसमें एक क्या होते हैं, एक तहसीलदार होते हैं। ठीक है, एक तहसीलदार होंगे, एक कानून गो होते हैं, कानून गो का भी नाम सुना होगा आपने। और फिर आप लोग जिसकी तैयारी कर रहे हैं, देखिए लेखपाल, और लेखपाल को पहले क्या बोला जाता था? पटवारी। इसके बारे में आप लोगों को थोड़ी सी बात बता दें कि जब चौधरी चरण सिंह थे हमारे पीएम, चौधरी चरण सिंह, तब इसका नाम जो है बदला गया, तब पटवारी से इसका नाम क्या कर दिया गया? लेखपाल कर दिया गया। और आमीन। तो चार पदाधिकारियों के आपने नाम देखे, तहसीलदार, कानूनगो, लेखपाल, आमीन। ठीक है, तो तहसील हमारी क्या होती है? राज्य कर संग्रह करने की क्या होती है? एक प्रशासनिक इकाई होती है। इसमें कई छोटे गांव कस्बे आते हैं। आप देखे होंगे कि जहाँ पे भी आपकी तहसील होगी तो उसमें कई सारे गांव ब्लॉक भी उसी के अंतर्गत आता है। ठीक है, ज़मीन का लेखा जोखा उन्हीं के पास होता है। जो हमारा लेखपाल होता है उसके पास भी जो है एक या दो गाँव होते हैं अपना, और उसी में वो सारा लेखा जोखा करके हुए गाँव की सारी जो प्रशासनिक इकाई को क्या करता है, देखता है। ठीक है, तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, ब्लॉक पे आते हैं। हमारा अगला टॉपिक क्या है? ब्लॉक। ब्लॉक तो ब्लॉक प्रमुख का भी चुनाव होता है। अच्छा, ब्लॉक प्रमुख में कौन से मेंबर भाग लेते हैं? आपने देखा होगा कि जो आपने अपने गांव में बीडीसी चुना था, बीडीसी, वही क्या करते हैं, ब्लॉक प्रमुख के चुनाव में क्या करते हैं, मतलब एक यह जो ब्लॉक प्रमुख का चुनाव होता है, कैसा चुनाव होता है? अप्रत्यक्ष चुनाव होता है, अप्रत्यक्ष चुनाव होता है। हाँ, ऊपर भी बता दें कि जो हमारे वार्ड मेंबर चुने जाते हैं, वार्ड मेंबर, वो भी हमारा अप्रत्यक्ष चुनाव ही होता है। ग्राम प्रधान जब चुना जाता है तो वो कैसा चुनाव होता है? प्रत्यक्ष चुनाव होता है। ये सब ये छोटी छोटी जानकारी है। तो क्या होता है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार का जो हमारा जो है कानून मतलब योजनाएं आती हैं उनको लागू करवाया जाता है। यह भी एक छोटे लेवल की क्या होती है, प्रशासनिक इकाई होती है। ठीक है, वहाँ पे जो ब्लॉक प्रमुख होते हैं अपने ब्लॉक के लेवल पे जो है उसका विस्तार करते हैं, वहाँ पे सुख सुविधाएँ, सड़क अच्छी हो, जल व्यवस्था अच्छी हो, ठीक है, गाँव का विकास हो, अच्छी टेक्नोलॉजी वैज्ञानिक तार्किक रूप से जो है लागू कराया जाए और जो भी गरीब तबके के निर्धन लोग हैं उनको जो है हर चीज़ बाकायदे जो है मुहैया कराई जाए। ठीक, तो इसके बारे में आप लोग जान ही गए होंगे। अब हमारा कहते हैं ग्रामीण समाज की बात आती है। ग्रामीण समाज, अब हम इसके बारे में चार ग्रामीण समाज के बारे में बता दें कि ग्रामीण समाज धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा ना, बहुत टफ नहीं है, बहुत ही बहुत ही आसान है ये सब। अब ग्रामीण समाज के बारे में पढ़ेंगे तो ये सब चीज़ें जो गांव के लोग होंगे, जो गांव के बच्चे होंगे, वो तो तुरंत समझ जाते होंगे कि हाँ ऐसे होता है, ऐसे होता है, ठीक है। बाकी थोड़ी थोड़ी बहुत जानकारी जो भी है मतलब आप लोग पढ़ते रहिए, आप लोगों को जो है जानकारी होती है। जैसे पहला क्या होता है हमारा, पहला क्या है कि ये ग्रामीण समाज हमारे पास चार प्रकार का होता है। पहला ग्रामीण समाज हमारा क्या होगा, कृषि करने वाले लोग। क्या होता है हमारा, कृषि करने वाले लोग, यानी कि गांव में जो कृषि करते हैं, यानी कि ये गांव बहुत छोटे-छोटे होते हैं, क्या, क्या होता है, ये कृषि करते हैं। क्या करते हैं ये, कृषि करते हैं, ठीक है। बहुत छोटे-छोटे गांव होते हैं इनके, इनके यहाँ पे जो किसान होते हैं, किसी के दस बीघे, किसी के पंद्रह बीघे, बीस बीघे, छोटे-छोटे ज़मीनें होती हैं, ये अपना इसमें क्या करते हैं, कृषि करते रहते हैं। लेकिन इसी में जो है मतलब जो कृषि कार्य पे टोटली, टोटली किस पे निर्भर होते हैं, कृषि कार्य पे निर्भर इनका। और, और इसी में जानते हो कि हमारी जो है बेरोजगारी भी काफ़ी सारे लोग जो है इसमें लिप्त रहते हैं। एक प्रच्छन्न बेरोजगारी के रूप में जो है सामने आता है कि जैसे अब पाँच बीघे किसी के है और घर में जो है पाँच छः सदस्य हैं, तो लगभग पाँच लोग जो है इसी में लगे हुए होते हैं। अब उसमें क्या उत्पादित होगा और किस तरीके से जो है खाएं पिएंगे, ये सब भी जो है देखने को मिलता है। लेकिन ये होता है कि चलो ठीक है कि ग्रामीण जीवन है, जो है स्वच्छ हवा मिलती है, पानी मिलता है, सब कुछ जो है, तो एक अच्छा जीवन भी ये लोग व्यतीत करते हैं। अब क्या होता है कि गैर कृषि कार्य करने वाले गाँव, जैसे जिनके पास जैसे कि थोड़ा सा डेवलप हो गए हैं, थोड़ा सा डेवलप क्या, वहाँ पे ज़मीन अब रह नहीं गई, खेती करने के लिए ज़मीन रही नहीं, अब यहाँ पे कृषि कार्य नहीं हो रहा है। नंबर दो की बात कर रहा हूँ, गैर कृषि कार्य करने वाले गाँव। अब क्या होता है कि यहाँ के जो पहले लोग रहते हैं वो क्या करते हैं कि दूसरे मतलब दूसरे क्षेत्र में जा कर के अपना रोजगार तलाशते हैं। जैसे कोई बढ़ई का काम सीख लिया, कोई प्लम्बिंग का काम सीख लिया, इलेक्ट्रिशियन का काम सीख लिया, मतलब अब ये धीरे धीरे किसकी तरफ बढ़ रहा है, कस्बे की तरफ बढ़ रहा है। वो गाँव गाँव नहीं रह गया है, अब थोड़ा सा डेवलप हो गया है, मतलब थोड़ा सा वहाँ सुविधाएँ आ गई हैं, वहाँ का रहन सहन जो है थोड़ा सा बदल गया है। वो क्या कर रहे हैं कि वो अपने गाँव में, क्योंकि वहाँ पे अब खेती रही नहीं गई है, वहाँ पे जब ज़मीनें हैं ही नहीं तो खेती कहाँ करेंगे, तो वो क्या कर रहे हैं, दूसरी जगह जा कर के उसकी तलाश कर रहे हैं, अपने काम की तलाश कर रहे हैं। तो दो प्रकार के गांव आपने देख लिए। अब आता है कि नहीं, तीसरे प्रकार का गांव बताइए। तो तीसरे प्रकार का गांव होता है हमारा उपनगरीय गांव। इसको क्या बोला जाता है, उपनगरीय गांव। ये गांव कौन से होते हैं, इनके बारे में हम लोग पढ़ें। उपनगरीय गांव मतलब ये गांव जैसे होता है ना कि शहर है, कोई भी शहर हो तो उस शहर के नज़दीक जो गांव होते हैं, मतलब उनको बहुत दूर कहीं नहीं जाना पड़ रहा है, मतलब जो भी सुविधाएं मिल जा रही हैं तुरंत मिल जा रही हैं। जैसे कि वो अपना बाइक या जो भी उनके पास चीज़ें हों वो शहर में पहुँचे और उनको सारी चीज़ें मुहैया, लेकिन वो गांव में ही हैं, गांव है लेकिन शहर के पास हैं। जो गांव नगर के पास स्थित होते हैं वो कौन से गांव कहलाते हैं, हमारे उपनगरीय गांव कहलाते हैं, ठीक है। चौथे लेवल का हमारा होता है औद्योगिक गांव।
ठीक, औद्योगिक गांव, अब हमारा, मैं चौथे नंबर की बात कर रहा हूँ, इसकी बात कर रहा हूँ, चौथे नंबर की। औद्योगिक गांव हमारे क्या होते हैं? औद्योगिक गांव होते हैं कि मतलब यहाँ पे कई सारे उद्योग लग गए हैं। यहाँ के जो ग्रामीण किसान थे वो क्या अपना योगदान किसमें दे रहे हैं कि मतलब वो खेती नहीं कर रहे हैं, इसमें जा कर के कंपनी यहाँ पे लगी हुई, फैक्ट्री वैक्ट्री लगी हुई है, यहाँ पर के जा कर के क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो ये ऐसे गाँव क्या कहला रहे हैं, औद्योगिक गाँव कहला रहे हैं। तो चारों गाँव समझ में आया। कृषि गांव मतलब जो कृषि करने वाले, जहाँ पे खेती बाड़ी हो रही है, यहाँ पे ये कस्बे में तब्दील हो गए हैं, ये शहर के पास स्थित है और यहाँ पे उद्योग वगैरह बहुत ज़्यादा डेवलप हो गया है। चारों प्रकार के गांव समझ में आगे होंगे, मैं उम्मीद यही कर रहा हूँ। अगर जिसको नहीं समझ में आया कमेंट करके जरूर पूछिएगा, कल इस पर फिर डिस्कशन कर लेंगे हम, ठीक है, लेकिन आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ग्रामीण समाज की विशेषताएं। ग्रामीण समाज की विशेषताएं आप आज भी जानते हैं कि हमारे गांव में जो है मान सम्मान और रिस्पेक्ट जो है हमारे बुजुर्गों या पूर्वजों का जो है हमेशा किया जाता है, यही हमारे संस्कार सिखाए जाते हैं। शहरों में भी है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन ग्रामीण समाज में हमारा ज़्यादा देखने को मिलता है। परिवार को संयुक्त रखना, ज़्यादा देखते होंगे कि एक ही परिवार में जो है मान लो बीस सदस्य पच्चीस सदस्य सब साथ में रहते हैं, एक साथ खाना बनता है, ठीक है। तो परिवार को संयुक्त रखना मतलब एक बूढ़े दादाजी होंगे, बाकी जो है उनके बच्चे नाती पोते, बहुत बड़ा एक लंबा सा परिवार होता है, कई सारी बहुएं होती हैं, कई बेटियां बेटे सब लोग होते हैं कि मतलब बहुत ही अच्छा जो है इन्वायरमेंट होता है गाँव का, ठीक है। तो अब क्या होता है कि सामाजिक कार्य में भाग लेना, अब जो भी सामाजिक कार्य होगा उसमें क्या होंगे, ये भाग लेंगे। जैसे छोटा मोटा कोई समारोह हुआ, बर्थडे पार्टी हुआ, मुंडन संस्कार हुआ, ठीक है, या फिर जो है कोई किसी के शादी समारोह, तो सब लोग वो क्या होते हैं, इकट्ठे रहते हैं। सब लोग क्या होते हैं, इकट्ठे इकट्ठे रहते हैं। तो अब आगे तीसरी प्रकार के क्रियाओं में आर्थिक क्रियाओं में सुधार। आर्थिक क्रियाओं में सुधार मतलब कि अभी आप लोगों ने देखा होगा कि पहले गांव में क्या होता था कि मतलब विनिमय, वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी। वस्तु विनिमय प्रणाली का मतलब समझते हैं कि मतलब एक चीज़ मतलब आप दे रहे हैं, कोई भी वस्तु या सामान दे रहे हैं तो उसी के बदले आपको दूसरी वस्तु या सामान मिलेगी, वह वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाती है। जैसे गाँव में मतलब गाँव, जो गाँव के लोग होंगे वो समझते होंगे, जैसे आपके गाँव में एक छोटी सी दुकान हो, मान लो अगर आपके गाँव में एक छोटी सी दुकान है तो आप चावल लेके जा रहे हो, मान लो एक किलो चावल आप लेके जा रहे हो। अब एक किलो चावल का मूल्य मान लो चालीस रुपया हुआ, तो आप चावल लेके गए हो, आपको लेना क्या है, आपको साबुन लेना है, बिस्किट लेना है, ठीक है, और शैम्पू लेना है। तो आप इन चालीस रुपये जो इसकी वैल्यू है, इस चावल की जो वैल्यू है, इसी में ये सारे सामान आप ले, मतलब वस्तु विनिमय, मतलब आप चावल लेके जा रहे हो, साबुन, तेल और शैम्पू लेके आ रहे हो। तो ये क्या है कि एक वस्तु विनिमय प्रणाली है। ऐसा गांव में देखने को मिलता है कि जैसे उनके पास मतलब अपना धान, गेहूं या चावल हुआ तो ये लेके गए दुकान पे, वहाँ पे बेच देते हैं और उसके बदले इनको क्या मिल जाती है, पैसा। लेकिन अब ऐसा नहीं होता। अब क्या है, आर्थिक क्रिया में अब ये भी मुद्रा का प्रयोग करने लगे हैं। मैक्सिमम चीज़ें अब क्या हो गई हैं, मुद्रा पे निर्भर हो गई हैं। चौथे पॉइंट पर आते हैं हम लोग, जाति विभिन्नता। जाति विभिन्नता जैसे कि पहले क्या होता था कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र चार वर्णों में बटा हुआ है, तो हमारा मतलब समाज काफ़ी दिनों से जो है वैदिक समाज, उत्तर वैदिक काल, ये सब तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, आज भी गाँव में देखने को मिलता है। लेकिन कई सारी चीज़ों में क्या हुआ है, परिवर्तन आया है, परिवर्तन हो गया है, ठीक है। अब जो है कि जैसे गरीब मतलब एस सी एस टी के लोग होते हैं, उनको क्या करते हैं कि मतलब जैसे ब्राह्मण समाज या और भी उच्च समाज क्या होता है कि अपने खाट पे नहीं बैठने दे रहे हैं, या फिर जो है जो है क्या इसमें बोलेंगे कि उनके साथ थोड़ा सा भेदभाव किया जा रहा है, शादी समारोह या कोई भी खान पान समारोह हो रहा है तो उसमें बुलाया नहीं जा रहा है, ठीक है, उनसे दूर अस्पृश्यता मतलब दिखाया जा रहा है, छुआछूत का भी। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब ऐसा नहीं है। अब क्या होता है, इसमें जो है मतलब बदलाव आया है, विभिन्न जातियों के लोग अब जो है इनको बराबर का दर्जा दिया जा रहा है, ये लोग भी बढ़ चढ़ कर भाग ले रहे हैं, ठीक है। तो अब समाज एक विकास की तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। तो चलो आगे व्यवसाय, जैसे कि मतलब अब जिसके पास खेती है तो तो खेती कर ही रहे हैं, ठीक है। व्यवसाय की तरफ कोई कुछ व्यवसाय कर रहा है, बढ़ईगिरी कर रहा है, कोई प्लम्बिंग का काम कर रहा है, या फिर कोई अपनी दुकान उकान खोल ले रहा है। अब ये डिपेंड नहीं कर रहा है कि नहीं जो जाति जिनकी जाति है उसी के हिसाब से वो अपना का, काम करेंगे, नहीं। अब हर कोई मतलब जो जिस लेवल पे है, जिसको अपनी आमदनी करनी है, वो व्यवसाय में भी अपना योगदान बढ़ चढ़ के दे रहा है। धर्म, परंपरा, प्रथा, ठीक है, ये सब भी जो है यहाँ पे जानते ही हो, धर्म परंपरा जो सबको एक साथ लेकर के चलना, प्रकृति पर निर्भरता अच्छे तरीके से है। तो आज इतना ही था, और ये हमारा नंबर दिया गया है, चार नंबर हैं हमारे, ठीक है, इनसे आप संपर्क कीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप पे जो है संपर्क कीजिए या कॉल कीजिए, ठीक है। तो ये आपको जो है जोड़ लिया जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से। और अगर आप पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो इसके बारे में बता दें कि ये देखिए हमारा पेड कोर्स के बारे में आपको दे दे जानकारी। वीडियो और लेखपाल का पेड कुछ शुरू हो गया है, आप इससे जुड़िए, जो है टेस्ट सीरीज भी है, आपको जोड़ लिया जाएगा, ठीक है। ये हमारा पीसीएस मेंस के लिए है, ये प्री का बैच है, और इस वाले बैच के बारे में जानकारी एक छोटा सा वीडियो है, आप देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आप लोग जुड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सीरीज बहुत ही अच्छे लेवल की बनाई जा रही है जो है। और बाकी ये पीडीएफ आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा ग्रुप में, ठीक है, जो पेड वाले हैं उन्हीं को दिया जाएगा, ठीक। और मैं हैंड रिटन नोट्स आप लोगों को दे ही दिया गया है, और भी हर सब्जेक्ट के धीरे धीरे आप लोगों को मिलते रहेंगे, ठीक है। तो चलते हैं, आज के लिए बस इतना ही। जो समझ में नहीं आया होगा कमेंट करके जरूर पूछिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।